Hello everyone, welcome to Let's Crack. आज की वीडियो में हम बात करेंगे Himachal Pradesh junior office assistant IT plus computer operator 2020 का मेरा BATCH START होने वाला है 15 तारीख को। तो उसी के रिगार्डिंग मैं आप लोगों को दो क्लासेस दूंगा जो आप लोगों के लिए एक डेमो क्लास रहेगी, जिसमें आज हम बात करेंगे इंटरनेट के टॉपिक के बारे में, एंड जो सेकंड जो आप लोगों की क्लास दूंगा जो आप लोगों को वो रहेगी एम एस ऑफिस के बारे में। ठीक है, टोटली इसके ऊपर चार क्लासेस होंगे, बट वो आप लोगों के पेड बैचेस में चलेंगे, बट ये आज आप लोगों का एक डेमो क्लास है। ओके, तो इस कोर्स के रिगार्डिंग अगर आप लोगों को किसी भी तरह की कोई जानकारी चाहिए तो प्लीज़ आप लोग मुझे WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं 8350947171। और साथ में कहना चाहूँगा, let's crack आप लोगों को ऑनलाइन कोर्सेज भी प्रोवाइड करवा रहा है, जिसमें आप लोगों के फ़िलहाल जो कोर्स 15 तारीख से स्टार्ट होंगे उसमें आप लोगों का H P triple S B computer operator का होगा, साथ में JOA IT का, और जो आपका आने वाला नवंबर तक हो सकता है HP JOA IT plus Nauni university और आप लोगों का हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट का। ठीक है, तो स्टार्ट करेंगे आज की क्लास जो हमारी रहेगी। आज की जो टॉपिक हमारा है इंटरनेट का। तो इंटरनेट से रिलेटेड जो आप लोगों को बेसिक से एडवांस तक के जितने भी क्वेश्चन करवाए जाते हैं या आप लोगों को एग्जाम में पूछे जाते हैं, उनके बारे में मैं आप लोगों के साथ आज डिस्कस करूंगा। तो टॉपिक का नाम लिख लीजिए, और जितने भी स्टूडेंट हैं आप लोगों को मैंने ऑलरेडी भी बता चुका हूं कि प्लीज़ कॉपी पेन रखा करें जब भी मैं आप लोगों को पढ़ाऊँ। तो इंटरनेट का टॉपिक है, इसके रिलेटेड जितने भी आप लोगों को क्वेश्चन आते हैं उसमें हम आज 30% इसी के ऊपर डिस्कस करेंगे। टॉपिक है इंटरनेट। ठीक है, तो इंटरनेट क्या है आप लोगों का, तो आप लोगों को पता है आज के समय में इंटरनेट जो हमारा है वो हमारी एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट भी कर सकते हैं या हमारी एक आवश्यकता के रूप में इम्पॉर्टेंट ये बन चुका है। जैसा आप लोगों ने वर्ड सुना था रोटी कपड़ा और मकान, ठीक है, तीन वर्ड आप लोग सुनते हैं कि इनकी ज़रूरत है, बट आज के समय में अगर आप देखें तो रोटी कपड़ा और मकान के साथ एक वर्ड और ऐड कर सकते हैं आप, जिसे कहते हैं इंटरनेट। बिकॉज इंटरनेट के ही साथ हम अपनी ज़िंदगी को बिता रहे हैं, बिना इंटरनेट के हम कुछ भी नहीं कर सकते। ठीक है, इंटरनेट के द्वारा क्या-क्या हमें बेनिफिट मिलते हैं जो आप लोग जानते हैं, आप लोग मेरे साथ अभी जुड़े हैं वो भी एक इंटरनेट के साथ। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं जिसको हम मैं डिस्कस करूंगा आप लोगों को डिटेल में क्लासेस के साथ, बट हम पढ़ेंगे वही जो आप लोगों के एग्जाम में आने वाला हो। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों से पूछा जा सकता है कि जो आप लोगों का इंटरनेट है इसके फादर कौन है, फादर ऑफ इंटरनेट, या आप लोगों से कहा सकता है कि इंटरनेट के पितामह कौन है। तो याद रखना आप लोगों ने इनका नाम, इनका नाम है विंट सर्फ। हिंदी वाले स्टूडेंट भी लिख सकते हैं, विंट सर्फ जो थे पर्सन, ये आप लोगों के इंटरनेट के फादर माने जा सकते हैं। आप लोगों के माइंड में एक चीज़ आनी चाहिए कि जो पूरा वर्ल्ड है हमारा या पूरा विश्व है हमारा, यहाँ पे जैसे जान लीजिए हम यहाँ पे बैठे हैं और ये हमारा कोई और कंट्री है, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक आप लोगों का कोई भी आप लोगों की मेल है या यहाँ से यहाँ तक की इन्फॉर्मेशन आप लोगों की जो आ रही है वो किसके द्वारा आ रही है, यहाँ से इन्फॉर्मेशन आ रही है और यहीं से इन्फॉर्मेशन आप लोगों की जा रही है, ठीक है। तो ये आप लोगों को कहाँ से मिलता है, या आप लोगों का जो मैसेज है वो यहाँ से यहाँ तक कैसे पहुँचता है। या आप लोगों के माइंड में एक और क्वेश्चन आना चाहिए कि जो आप लोगों का इंटरनेट है वो आप लोगों तक कैसे पहुँच रहा है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को ये पता होना चाहिए जब मेन आप लोगों का कम्युनिकेशन है इंटरनेट का आप लोगों तक पहुँचने का, वो थ्रू किसके होता है, आप लोगों की वायर के साथ। अब ये वायर है जो आप लोगों की वो कहाँ पे हैं, क्या ये आप लोगों को एयर में दिखती हैं आपकी वायर या आप लोगों को ज़मीन में दिखती है। तो आप लोगों को पता होना चाहिए जो आप लोगों का पूरा जाल विषय है इंटरनेट का वो आप लोगों का अमेरिका से ही कंडक्ट होता है। और ये जितनी भी वायर आप लोगों की विषी होती हैं ये सारी वायर्स आप लोगों की समुद्र में बिछी हैं, ना कि आप लोगों की एयर में, ठीक है। जो आप लोगों को इंटरनेट प्रोवाइड हो रहा है वो आप लोगों का सारा समुद्र के द्वारा आप लोगों को प्रोवाइड हो रहा है, ठीक है। और इन्हीं वायर की मदद से हम लोगों तक या पूरे विश्व को आप लोगों का जोड़ा गया है इंटरनेट के द्वारा, ठीक है। तो उनको लाया किसके द्वारा जाता है, पानी में आप लोगों की जो वायर्स हैं वहाँ से आप लोगों के पहुँच रही हैं आप लोगों तक। अगर आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाए ये वाला, ठीक है, मैं आप लोगों के साथ डायरेक्टली वही क्वेश्चन डिस्कस करूंगा जो एग्जाम में आने वाले हैं, इसलिए कह रहा हूं कि प्लीज़ कॉपी पेन अपने पास रखिए। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंटरनेट क्या शुरू से ही इसी नाम से जाना जाता है, क्या इंटरनेट का जब आप लोगों का इंटरनेट मार्केट में आया था या इंटरनेट जब भी आप लोगों का लॉन्च किया गया था या इन्वेंट हुआ था, क्या इसको इंटरनेट के नाम से ही जानते हैं? तो आप लोगों ने ध्यान रखना, इसको इंटरनेट के नाम से नहीं जानते थे, इसको जानते थे आरपानेट के द्वारा। अब ये जो आरपानेट था ये किसके लिए बनाया गया था, तो आप लोगों ने याद रखना है यूएस आर्मी के द्वारा, ठीक है। पहले तो ये भी बात आप लोग याद रखिए कि अमेरिका के द्वारा ही इसका इन्वेंट किया गया था। किनके लिए किया गया था, फॉर their army, तो उसे कहते हैं यूएस आर्मी। और ये किस लिए, ताकि जो आप लोगों के आर्मी के जितने भी सोल्जर हैं वो एक दूसरे के साथ, जो सोल्जर यहाँ बैठा है वो इस सोल्जर के साथ आपस में रूल एंड रेगुलेशन और प्रोटोकॉल के अंतर्गत एक दूसरे के साथ अपनी कम्युनिकेशन को कर सके। तो इसके लिए ही आप लोगों का आरपानेट का लॉन्च किया गया था। और इस दोनों की जो इन्फॉर्मेशन है इसको कोई थर्ड पर्सन एसेस ना कर सके, तो इस तरह का आप लोगों का ये आरपानेट को लॉन्च किया गया था, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। अब आप लोगों से एक तो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, सेकंड क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है जो आप लोगों का आरपानेट है इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो याद रखना advance research project एजेंसी नेटवर्क। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। आरपानेट ए से आपका एडवांस है, आर से रिसर्च है, पी से प्रोजेक्ट है, ए से आप लोगों का क्या है एजेंसी, और एन ई टी से आप लोगों का क्या है नेटवर्क। आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि आरपानेट में ए का बताइए क्या है, आर किससे संबंधित है, पी का फुल फॉर्म बताइए। ठीक है, ऐसे भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आप लोगों से ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्या इंटरनेट में ओनली आरपानेट को ही इंट्रोड्यूस किया गया था? तो एक और चीज़ ध्यान रखना आप लोगों ने, सिर्फ आरपानेट को ही नहीं इंट्रोड्यूस किया गया था, यहाँ पे इंटरनेट एक और इंट्रोड्यूस किया गया था जिसको नाम दिया गया था एन एस एफ नेट। ठीक है, अब जो आरपानेट आप लोगों का बनाया गया था ये अमेरिका के द्वारा स्पेशल अपनी यूएस आर्मी के लिए बनाया गया था, बट जो आप लोगों का एन एस एफ नेट है वो आप लोगों का बनाया गया था। तो इसको ध्यान रखना, पहले इसकी आप लोग फुल फॉर्म याद रखिए। तो इसकी फुल फॉर्म आप लोगों की रहेगी नेशनल साइंस फाउंडेशन नेटवर्क। ठीक है, अब देखिए जो आप लोगों की एन एस एफ नेट थी ये एक तरह का एक कह सकते हैं कोई राष्ट्रीय आप लोगों का साइंस फाउंडेशन थी। ठीक है, एक अनुसंधान था आप लोगों का, कोई नेशनल साइंस फाउंडेशन थी आप लोगों की। ये जो आप लोगों का एन एस एफ नेट है ये आप लोगों ने सुना होगा, इसके बारे में सबने सुना होगा जो भी स्टूडेंट आप लोगों के कंप्यूटर से रिलेटेड होंगे, बट इनके बारे में नहीं सुना था क्योंकि ये आप लोगों का ज़्यादा फेमस नहीं हुआ था। इसके फेमस ना होने का सबसे बड़ा कारण ये था कि इस पर एक रूल लागू किया गया था। रूल आप लोगों का क्या था? रूल आप लोगों का ये लागू किया गया था कि इसको वही ऑर्गेनाइजेशन एक्सेस कर सकती है या आप लोगों की यूज़ कर सकती है जो एक ऑथेंटिक ऑर्गेनाइजेशन होगी, जो एक रजिस्टर्ड भी कह सकते हैं, पंजीकृत भी कह सकते हैं इसको। अगर आज के समय में भी ये दोनों अगर आप लोगों के आरपानेट और आप लोगों का एन एस एफ नेट होता तो हम आप लोग किसी भी तरह से इंटरनेट का प्रयोग नहीं कर सकते थे। तो पूरे वर्ल्ड में आप लोगों का जो इंटरनेट फैला है उसको देखते हुए कि हम अब इंटरनेट को क्या करेंगे, पूरे वर्ल्ड में बनाएंगे, पूरा वर्ल्ड इसका फ़ायदा उठा सके, तब क्या किया गया, आपका जो आरपानेट था, आपका जो एन एस एफ नेट था, इन दोनों को कंबाइन किया गया और यहीं से आप लोगों का बना इंटरनेट। ठीक है, तो ये क्वेश्चन कॉमन है, आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो याद रखना आप लोगों ने, बाद में यूएसए, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका के द्वारा ही आरपा नेट प्लस आप लोगों का जो एनएसएफ नेट है इसको आपस में मिला दिया गया और आप लोगों का बनाया गया इंटरनेट। इंटरनेट आप लोगों का मार्केट में कब लॉन्च किया गया, तो याद रखिए आप लोग 1971 में। इसके ऊपर भी कुछ प्रोटोकॉल हैं, इनके बारे में भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, आप लोगों को बताऊंगा बिल्कुल एक सिंपल लैंग्वेज में आप लोग समझ सकते हैं। उसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन आप लोगों को आएगा तो ईजिली आप उसको क्रैक कर सकते हैं। इसके प्रोटोकॉल क्या है, प्रोटोकॉल इसके ये हैं टीसीपी और आईपी।
अब टीसीपी की फुल फॉर्म आप लोगों से पूछी जा सकती है। टीसीपी की फुल फॉर्म याद रखना, ट्रांसमिशन। ट्रांसमिशन से समझ रहे होंगे किसी तरह का डाटा ट्रांसफ़र कर जा रहा, किया जा रहा है। ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ठीक है, कुछ भी आप लोग याद रखना इनमें टीसीपी की जो फुल फॉर्म है इस तरह। आईपी आप लोग जानते हैं, इंटरनेट प्रोटोकॉल आप लोगों का। ओके, तो ये दोनों आप लोगों के प्रोटोकॉल हैं जो कि आप लोगों के इंटरनेट के लिए यूज़ किए जाते हैं। अब इन प्रोटोकॉल को हम कैसे समझ सकते हैं, तो ध्यान रखना, आज से कुछ साल पीछे चले जाइए तो आप लोगों ने देखा होगा हमारे घरों में क्या होते थे, लैंडलाइन। लैंडलाइन में क्या आप लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती थी, हम डायल करते थे इस पर्सन को, ठीक है, कई बार ये प्रॉब्लम बेसिकली देखनी जाती थी, बट डायल हो जाता था इस पर्सन को। यहाँ से समझ लीजिए ए पर्सन है, बी पर्सन है और आप लोगों का यहाँ पे सी पर्सन है। जो आप लोगों का ए पर्सन है या बी पर्सन है और सी पर्सन, ए पर्सन ने डायल किया इस नंबर को और ऑलमोस्ट कई बार होता था आप लोगों का कि डायल हो जाता था सी पर्सन को, जिसे आप लोग जानते भी नहीं थे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक प्रोटोकॉल यूज़ नहीं होता था और उस प्रोटोकॉल का क्या नाम था, उस प्रोटोकॉल का नाम था टीसीपी और आप लोगों का आईपी। टीसीपी आईपी का प्रोटोकॉल यूज़ नहीं किया जाता था आप लोगों के लैंडलाइन में, जो कि आज के समय में भी लागू होता है। बट आज के समय में आप लोग देखिए क्या है आप लोगों का, आपके पास इंटरनेट है, आप लोग WhatsApp चला रहे हैं, आप लोग फेसबुक चला रहे हैं, आप लोग ईमेल का यूज़ कर रहे हैं, जीमेल का यूज़ कर रहे हैं। आप लोगों ने मान लीजिए आप लोग पर्सन हो ए, यहाँ पे पर्सन आप लोगों का बैठा है बी। अगर आप लोगों ने यहाँ पे कॉल की है तो इसी पर्सन को कॉल लगेगी। आप लोगों ने इस पर्सन को वीडियो कॉल की है तो इसी पर्सन को वीडियो कॉल लगेगी। आपने इस पर्सन को कोई मैसेज सेंड किया है तो इसी पर्सन को जाएगा। आपने किस इसी पर्सन को कोई पिक्चर, कोई वीडियो सेंड की है तो इसी को जाएगी। यहाँ पे ऐसा नहीं होगा कि सेंड किया इसको पहुँच गई इसको, क्योंकि यहाँ पे रूल आप लोगों का वर्क कर रहा है किसका, टीसीपी और आईपी का। टीसीपी और आईपी आप लोगों को साफ साफ स्पष्ट शब्दों में कहते हैं कि हमारी फुल फॉर्म ही आप लोगों को ये बता रही है कि हम इंटरनेट के ऊपर एक प्रोटोकॉल के रूप में काम करते हैं। हम ही आप लोगों के लिए जिम्मेवार हैं कि आप जिस पर्सन को कॉल करेंगे, जिस पर्सन को मैसेज करेंगे, जिस पर्सन को पिक सेंड करेंगे, वीडियो सेंड करेंगे, वो उसी पर्सन को जाएगी, ना कि किसी थर्ड पर्सन को। तो TCP transmission control protocol, IP internet protocol. I hope आप लोगों के लिए ये क्वेश्चन का जो आंसर आप लोगों का था वो मिल चुका होगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करें यहाँ पे, अब बार बार मैं यहाँ पे वर्ड यूज़ कर रहा हूँ प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल भी आप लोग समझते हैं कि प्रोटोकॉल आप लोगों का क्या होगा। आप लोगों ने अभी कुछ समय पहले लास्ट ईयर देखा होगा, मोदी जी जब अमेरिका गए थे तो वहाँ पे एक न्यूज़ फ्लैश हो रही थी आप लोगों की कि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा अपना प्रोटोकॉल तोड़ के जो नरेंद्र मोदी है उनको गले से लगाया या गले उनके मिले। ठीक है, तो ये प्रोटोकॉल होते हैं, प्रोटोकॉल आप लोग समझ सकते हैं। प्रोटोकॉल का सिंपल मतलब याद रखिए, रूल एंड रेगुलेशंस।
ठीक है, तो ये आप लोगों के प्रोटोकॉल हैं। तो ये चीज़ें आप लोगों को अगर बेसिक चीज़ से समझनी पड़ेंगी तभी आप लोगों को आ सकती हैं। कंप्यूटर के पेपर में एक चीज़ याद रखना, आप जितनी मर्जी थ्योरेटिकल, आप जितनी नॉलेज जहाँ से भी ले लीजिए, कहीं से भी पढ़ लीजिए, बट जब तक आप उसको एग्जाम्पल से नहीं समझोगे आप लोगों का पेपर क्लियर होने में प्रॉब्लम क्रिएट होगी। आप लोग जहाँ से भी कोर्स परचेज़ कीजिए, मैं आप लोगों को मना नहीं कर रहा हूँ, बट एक चीज़ का प्रॉमिस करता हूँ, आप लोगों को वापस इसी चैनल के ऊपर आना पड़ेगा, ये मेरी गारंटी होती है, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ों का मुझे पता है। प्रोटोकॉल का मतलब आप लोगों का होता है रूल एंड रेगुलेशंस। एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को अभी दी किस चीज़ की, लैंडलाइन की। एग्जाम्पल आप लोगों को मैंने अभी दी किस चीज़ की, सर्विस आप लोगों को जो मैंने आप लोगों को WhatsApp, फेसबुक या जीमेल के बारे में आप लोगों को बताया। तो रूल एंड रेगुलेशन या प्रोटोकॉल आप लोग समझ चुके होंगे क्या मैं आप लोगों को कहना चाहता था। अभी बात करेंगे हमारे जो इंटरनेट है इसकी सर्विसेज क्या होती हैं। उसके पहले आप लोग कुछ जहाँ आप लोग इसी से समझ दिए कि सबसे पहले अगर आप लोगों से कोई इंटरनेट का मतलब समझे तो इसी चीज़ से आप इंटरनेट का मतलब आप किसी को भी समझा सकते हैं। डब्ल्यू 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 या आप लोगों का डब्ल्यू थ्री बी से कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसे कहते हैं वर्ल्ड वाइड वेब, पूरे संसार में फैला हुआ एक जाल। वर्ल्ड का मतलब पूरा संसार, वाइड का मतलब चौड़ा, वेब का मतलब जाल। पूरे संसार में फैला हुआ एक जाल जो आप लोगों का क्या कहलाता है, इंटरनेट, या जिसे आप लोग कह सकते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो आप लोगों का ट्रिपल डब्ल्यू है या आप लोगों का डब्ल्यू थ्री है, इसको इन्वेंट किसके द्वारा किया गया था? तो याद रखना आप लोगों ने टिम बर्नर्स ली का ही यहाँ पे नाम आप लोगों का आएगा। तो टिम बर्नर्स ली कौन है आप लोगों के? अभी मैंने आप लोगों को बताया कि इंटरनेट के जो आप लोगों के जो फादर थे उनका नाम क्या था, वो उनका नाम था आप लोगों का विंट सर्फ। तो ये चीज़ें आप लोगों ने ध्यान रखनी है टिम बर्नर्स ली का। इन्होंने इसको जो बनाया था बनाना स्टार्ट कर दिया था 1980 में, बट ये आप लोगों का जो मार्केट में लॉन्च हुआ था वो 1990 में लॉन्च हुआ था, ठीक है। इससे एक और चीज़ आप लोगों ने याद रखनी है, आप लोगों से पूछा जाए कि फर्स्ट वर्ल्ड का फर्स्ट वेब ब्राउज़र कौन सा था, तो याद रखना आप लोगों ने वर्ल्ड का जो फर्स्ट वेब ब्राउज़र था वो भी आप लोगों का कौन सा था, वो आप लोगों का वर्ल्ड वाइड वेब ही था, ठीक है। तो वर्ल्ड वाइड वेब आप लोगों का क्या है, इसके ऊपर किस तरह का काम किया जाता है, इंटरनेट का। इंटरनेट को आप लोग किस तरह से देखते हैं ये भी आप लोग जानते हैं। तो आप लोग यहाँ से एक और क्वेश्चन बनता है, वो बनता है आप लोगों का वेबसाइट का। वेबसाइट आप लोगों की क्या कहलाती है, वेबसाइट आप लोगों की कहलाती है collection of web pages, collection of web page, ठीक है। अब आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो आप लोगों की वेबसाइट है इसमें जो लैंग्वेज यूज होती है वो कौन सी होती है, तो वो आप लोगों की एच टी एम एल की होती है। एच टी एम एल आप लोगों का क्या है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। जे ओ I T वालों को फुल फॉर्म आएगी और आती ही है हर बार, ठीक है। आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है एक और, H T T P hyper टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, जिसके बारे में अभी हमने बात की। आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है इसका, अगर आप लोगों को आएगा तो आप लोगों से पूछा जाएगा कि एच टी टी पी के पेजेस को कौन कलेक्ट करता है, ठीक है। तो एच टी टी पी के जो पेजेस हैं वो किसके पेजेस को कलेक्ट करता है, हाँ इस तरह से बनेगा। तो वो आप लोगों के एच टी एम एल के, एच टी एम एल के जितने भी पेजेस आप लोगों के होंगे वो आप लोगों के एच टी टी पी के द्वारा ही क्या किए जाते हैं, कलेक्ट किए जाते हैं। आप लोगों ने देखा होगा आप लोगों का जो यू आर एल जो ये होता है आप लोगों का वो किस इस तरह होता है, H T T P dot double slash, ठीक है। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा माइंड में रखना जो छोटे छोटे बन, बनते हैं। बाकी हम एच टी एम एल जब पढ़ेंगे तो आप लोगों को सारा कुछ मैं बताऊंगा। अब एच टी एम एल की बात की है और मैंने आप लोगों को टी सी पी के बारे में समझाया, बट आप लोगों को याद रखना है I P भी है, इंटरनेट प्रोटोकॉल। इंटरनेट प्रोटोकॉल में जब आप लोगों का क्वेश्चन आता है वो आपका I P addresses के ऊपर ही आता है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है आप लोगों की आईपी के बारे में, ठीक है। आप लोगों को पता होना चाहिए कि आप कोई भी वेब पेज अगर ओपन करते हैं तो उसका क्या होता है, एक तरह का एड्रेस। कोई भी वेब पेज ओपन कर लीजिए आप लोग तो उसका एड्रेस होगा, विदाउट एड्रेस आप किसी चीज़ को भी एसेस नहीं कर सकते। वो जनरेट होता है जब, तो उसको क्या कहते हैं, जो भी जब भी जनरेट होगा तो उसे कहा जाता है आईपी एड्रेस, ठीक है। इसके लिए कुछ चीज़ों का आप लोगों का कुछ रूल्स होते हैं आईपी एड्रेस के, जो आप लोगों को अभी भी देखने को क्वेश्चन मिला था और इसके ऊपर क्वेश्चन आप लोगों का आता ही आता है। तो याद रखना आप लोगों ने कि चार नंबर का जो ग्रुप होगा, the group of four number, इसको क्या कहा जाता है, इसको आईपी एड्रेस कहते हैं। और ये जो आप लोगों के ग्रुप ऑफ फोर नंबर होंगे आप लोगों के, इनको अलग किया जाता है एक डॉट के द्वारा, जो मैं आप लोगों को बताऊंगा अभी, ठीक है। और थर्ड रूल इसका जो होता है, इसमें ये बोला जाता है कि ज़ीरो से लेके आप लोगों की जो 255 की संख्या है, इसी में ही आप लोगों का जो आईपी एड्रेस होगा वो लिखा जाएगा। ज़ीरो से 255, 256, 257 ये आप लोगों की आईपी एड्रेस में काउंट नहीं की जाती। क्यों नहीं काउंट की जाती वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। इसकी आप लोगों को मैं एक एग्जांपल दूंगा। जैसे मान लीजिए ये लिखा गया, ठीक है, तो ये आप लोगों का एक वैलिड आईपी एड्रेस रहता है। आप लोगों को मैं क्वेश्चन दूंगा, आप लोगों ने बताना है कि ये वैलिड एड्रेस है कि नहीं। Two fifty, twenty five, two hundred, zero zero, forty three, इनमें से अनवैलिड बताना कौन सा है। Twenty seven, one ninety eight, eighty three, forty four, zero four, eighty two, ninety eight, two fifty six.
चलो इन तीनों में से बताना आप लोगों ने कौन सा है, प्लीज़ कमेंट में आप लोग अपना आंसर ज़रूर देना मुझे। अब आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जीरो से टू फिफ्टी फाइव ही ऐसा क्यों है, जीरो से टू फिफ्टी फाइव क्यों है, क्यों नहीं है टू फिफ्टी सिक्स, क्यों नहीं है टू फिफ्टी सेवन, अप टू जितने भी आप लोगों के डिजिट आगे नंबर्स होते हैं। तो आप लोगों ने एक रूल को याद रखना है कि जो आप लोगों का यहाँ पे यूज़ होता है एस्काई कोड, सुना होगा सभी स्टूडेंट ने एस्काई कोड। तो एस्काई कन्वर्जन के बारे में आप लोग जानते हैं क्या ये चीज़ होती है, जिन्होंने भी B C A, M C A, D C A, P G D C की होगी उन्होंने इसके बारे में पढ़ा होगा, American standard code for information interchange के बारे में, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं हमारा जो कंप्यूटर है, ठीक है, ये आप लोगों का कंप्यूटर है, ठीक है, बिल्कुल बेसिक चीज़ में समझाऊंगा, इजीली समझ जाओगे। ये आप लोगों का कंप्यूटर है और ये क्या है आप लोगों का, ये एक तरह का इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि काम किसके ऊपर करता है, इलेक्ट्रॉनिक के द्वारा करता है। और ये कौन सी भाषा समझता है आप लोगों की, बाइनरी भाषा समझता है, जिसे कहते हैं ज़ीरो और आप लोगों का वन। कंप्यूटर में होता क्या है आप लोगों का, कंप्यूटर में आप लोगों का यूज़ किया जाता है एक मदरबोर्ड, मदरबोर्ड, ठीक है। मदरबोर्ड में आप लोगों के क्या लगे होते हैं, छोटे छोटे ट्रांजिस्टर लगे होते हैं। तो ये आप लोग जो ओल्ड स्टूडेंट है वो इजली इन चीज़ों के बारे में जानते हैं, जिनके ऊपर हम क्या करते हैं, करंट को पास करवाते हैं। तो ये भी आप लोगों को इजली समझ आ गया होगा, ठीक है। जब हम इनके ऊपर करंट पास करवाएंगे तो करंट किन के ऊपर पास होता है, तो ये भी आप लोग जानते हैं, स्विच के ऊपर पास होता है। तो स्विच के दो ही फॉर्म होते हैं, या तो ऑन या तो ऑफ, जिसे क्या कहते हैं, switch on switch off. On को वैल्यू दी है वन, ऑफ को वैल्यू दी है ज़ीरो। तो आप लोग इस चीज़ को समझते हैं। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस कंप्यूटर हमारा ज़ीरो वन के ऊपर वर्क करता है, जो कि एस्काई कन्वर्जन के साथ रिलेटेड रखा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे बात आ रही है ज़ीरो वन की। कंप्यूटर कैसे समझता है इस ज़ीरो वन को? कंप्यूटर को तो सिर्फ एक ही भाषा समझ आती है, जो कि क्या है आप लोगों की ज़ीरो वन। बट हम क्या करते हैं, हमारे पास एक छोटा सा कीबोर्ड होता है। कीबोर्ड एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड के ऊपर कितनी कीज़ होती हैं, एक सौ एक, ठीक है। एक सौ एक आप लोगों की क्या होंगी की, जिनके ऊपर आप लोगों के क्या होते हैं, ए बी सी कैपिटल में, ए बी सी लो में, ठीक है। तो स्मॉल में भी आप लोगों के होते हैं। मन करेगा तो हम one two three five six seven भी लिखेंगे, मन करेगा तो हम सिंबल का प्रयोग भी करेंगे, ठीक है। तो ये जितने भी आप लोगों के होंगे, जितने भी आप लोगों की ये सब चीज़ें होती हैं, तो वन ज़ीरो वन आप लोगों के अगर कीज़ हैं तो इन सब का क्या होता है, एक तरह का एस्काई कोड होता है। एक सौ एक कीज़ का एस्काई कोड आप लोगों का होता है, जिसकी वैल्यू आप लोगों की ज़ीरो से लेके टू फिफ्टी फाइव तक होती है। तो ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। और ये जो आप लोगों का एस्काई कोड है ये किसके ऊपर वर्क करता है, तो आप लोग जानते हैं ये वर्क करता है पिको सेकंड के ऊपर। और आप लोगों को ये भी पता होना चाहिए जो हमारा कंप्यूटर है इसकी जो हमारी रफ्तार, या आप इसको ये जानिए कि हम कंप्यूटर की जो स्पीड होती है इसको भी हम पिको सेकंड से ही क्या करते हैं, मेज़र करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा आप कीबोर्ड के ऊपर की प्रेस करते हो ए, तो जब तक आप कीबोर्ड के ऊपर देखते हो तब तक क्या होता है, वो काम कर चुकी होती है। तो ये सारा काम एस्काई कोड के द्वारा पिको सेकंड में किया जाता है। ठीक है, तो ये समझ चुके होंगे क्यों ज़ीरो टू फिफ्टी फाइव हुआ होगा। ठीक है, तो इस चीज़ को आप लोग इस तरह समझ सकते हैं, इजी वे में आप लोगों ने समझ लिया। अब यहीं पे हमने बात की थी वेब पेज के बारे में, तो वेब पेज में आप लोगों का यूज़ किया जाता है यूआरएल। यूआरएल की आप लोगों को फुल फॉर्म ही पूछी जाती है, जिसे क्या कहा जाता है, uniform resource locator. Uniform resource locator क्या है, आप लोगों की यूआरएल की एक फुल फॉर्म है। अब यहाँ पे क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाएगा कि यूआरएल के इन्वेंट किसके द्वारा किया गया था, तो यहाँ पे नाम याद रखना आप लोगों ने, टिम बर्नर्स ली के द्वारा ही, टिम बर्नर्स ली के द्वारा। कब किया गया था, तो सिंपल सी बात याद रखना आप लोगों ने कि 1990 में आप लोगों का डब्ल्यू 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 मार्केट में आया था और उसके ठीक चार साल के बाद आप लोगों का यू आर एल भी मार्केट में इंट्रोड्यूस हुआ था 1994 में। ठीक है, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जा सकता है, बट उससे पहले एक चीज़ याद रखना, कौन से ऐसे भारतीय या कौन से आप लोगों के ऐसे Bharat India Indian American origin person थे जिनका नाम था अजय भट्ट। अजय भट्ट ने टिम बर्नर्स ली की काफ़ी इसमें हेल्प की थी यूआरएल के इन्वेंट के लिए। ठीक है, अजय भट्ट का नाम याद रखना, आ गया तो ठीक है, नहीं आए तो कोई बात नहीं। तो 1994 आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि यूआरएल को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, तो सिंपल सी बात याद रखना, इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। किस तरह, तो समझिए आप लोग प्लीज़ इसको लिख सकते हैं, लिखना चाहें एच टी टी पी, ठीक है, तो यहाँ पे डब्ल्यू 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 डॉट, जैसे मैं लिखता हूँ गूगल डॉट कॉम, ठीक है। आप लोगों ने किसी भी वेब पेज के ऊपर या किसी वेबसाइट के होम पेज पे जाना है तो आप लोग क्या करेंगे, ये आप लोगों को एक कंप्लीट एड्रेस लिखना पड़ेगा, तभी उसका एक क्या खुलेगा आप लोगों का, सिंपल सी बात, उसका होम पेज खुलेगा। बट हम क्या करते हैं, सीधा सा सर्च करेंगे गूगल, गूगल सर्च करेंगे, वो अपना होम पेज अपने आप ही आप लोगों को दे देगा। बट जो उसका होम एड्रेस होता है वो आप लोगों का इतना बड़ा होता है। तो यूआरएल को समझने के लिए आप लोगों को इन चीज़ों को समझना पड़ेगा। तीन चीज़ों में इसको डिवाइड किया, जो सबसे पहला आप लोगों का होगा वो क्या कहलाएगा, सबसे पहला आप लोगों को ने याद रखना प्रोटोकॉल। आप लोगों को ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल ये आप लोगों का पहला है। सेकंड आप लोगों का ये जो इसका पार्ट है वो ये रहेगा आप लोगों का, तो इसको भी ध्यान रखना। सेकंड पार्ट आप लोगों का क्या कहलाता है, ये होता है आप लोगों का डोमेन नेम।
तो डोमेन नेम आप लोग जानते हैं, ठीक है, ये याद रखना। थर्ड आप लोगों का ये रहेगा। थर्ड आप लोगों का क्या है, ये आप लोगों का पाथ, इसका रास्ता। हमें इसका वेब पेज का होम पेज चाहिए तो हमें ये चाहिए इसका, हमें कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए तो हम यहाँ पे कॉन्टैक्ट लिख देंगे और H T M L dot index आ जाएगा। तो I hope आप समझ चुके होंगे कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जिसे टिम बर्नर्स ली के द्वारा 1994 में अजय भट्ट, जो कि एक इंडियन अमेरिकन ओरिजिन पर्सन थे, उनकी सहायता के द्वारा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर को मार्केट में 1994 में लाया गया था, जिसके तीन पार्ट हैं, जिसको हमने प्रोटोकॉल, डोमेन नेम और आप लोगों का पाथ में लिखा है। ओके, तो ये चीज़ आप लोग समझ सकते हैं इजीली, आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे एक और चीज़ समझ लीजिए, यहाँ से भी क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जा सकता है कि जो आप लोगों का डोमेन नेम है इसको कितने पार्ट में डिवाइड किया जाता है। तो याद रखना आप लोगों ने जो डोमेन नेम होता है इसमें जो दो ये छोटे छोटे दो डॉट दिख रहे हैं, ये दो डॉट ही इसको आपस में बांटते हैं। तो दो पार्ट में डिवाइड होता है, जिसको बांटा जाता है आप लोगों के डॉट के द्वारा, चाहे वो आप लोगों का गूगल मेल है, गूगल है, चाहे गूगल मेल है, चाहे आप लोगों का फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, कुछ भी आप लोग समझ सकते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आप लोगों की, ठीक है। अभी मैंने यहाँ पे बात की आप लोगों की जीमेल की, तो जीमेल के बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दूंगा, बट जब हम मेल का टॉपिक पढ़ेंगे तो वहाँ पे भी हम समझेंगे। ईमेल आप लोगों का क्या है, ईमेल को कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक मेल, ठीक है, पत्र आप लोगों का लेखन। तो इलेक्ट्रॉनिक मेल है आप लोगों का, तो इलेक्ट्रॉनिक मेल आप लोगों का तभी असेस होता है जब आप लोगों के पास क्या होगी, एक तरह की ईमेल आईडी। आप लोग क्या करते थे पहले का जो टाइम होता था उसमें किसी भी जगह पे या आज के समय भी, भी आप लोग एड, पोस्ट करते हैं तो पोस्ट करने के लिए क्या चाहिए, एक तो सेंडर का नाम और एक रिसीवर का नाम। तो ईमेल में भी आप लोगों के पास एक क्या होना चाहिए, वैलिड ईमेल होना चाहिए, जिसमें सेंडर का भी एक वैलिड ईमेल और आप लोगों का रिसीवर का भी एक वैलिड ईमेल होना चाहिए। तो ईमेल बनाने के लिए आप लोगों को डिफरेंट एप्लीकेशंस का प्रयोग हो किया जाता है। अब यहाँ से एक ही क्वेश्चन बनता है वैसे इंपॉर्टेंट जो होता है, जैसे गूगल है आप लोगों का तो जीमेल का, माइक्रोसॉफ्ट का है तो हॉटमेल आप लोगों का चलता है, याहू है आप लोगों का तो आप लोगों का याहू मेल चलता है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का ये पूछा जाता है, क्या आप लोग गूगल मेल के द्वारा क्या हॉटमेल के ऊपर मैसेज कर सकते हो, क्या आप याहू मेल के ऊपर मैसेज कर सकते हो? तो याद रखना आप लोगों ने यस, ठीक है। बेसिक सा क्वेश्चन पूछा जाता है तो इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने इसको ध्यान में रखना है, यहाँ से आप लोगों का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो ये छोटा सा टॉपिक था आप लोगों का इंटरनेट का, जो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, जस्ट इसका ट्वेंटी परसेंट का एक टॉपिक था जो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया है, जहाँ से आप लोगों को क्वेश्चन बन सकते हैं, जिसके ऊपर हम बात करेंगे हमारी जो पंद्रह तारीख से क्लास स्टार्ट होंगी उनके ऊपर, ठीक है। तो आप लोगों को ये कैसी क्लास लगी तो प्लीज़ इसके बारे में आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं थ्रू माई WhatsApp नंबर, और आप कमेंट कर सकते हैं। और आप लोगों को इंटरनेट से रिलेटेड कोई भी आपको दिक्कत आती है तो प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हैं, आप लोगों की मैं हेल्प कर सकता हूँ, ठीक है। तो इतना सा ही होता है। आप लोगों को ये क्लास कैसी लगी इसका प्लीज़ आप लोग रिव्यू ज़रूर दें, फीडबैक ज़रूर दें, अच्छी लगी तब भी ठीक है, नहीं लगी तब भी ठीक है। बाकी शेयर और लाइक का यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है, करना चाहें कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Thank you so much, good night to all of you. कल की क्लास में मिलेंगे आप लोगों के साथ, जिसमें मैं आप लोगों को माइक्रोसॉफ्ट के कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स बताऊंगा या आप लोगों को उसकी कुछ इन्फॉर्मेशन दूंगा, बट उसकी जो मेन क्लास होगी वो मेरी पेड बैच में ही होगी, ठीक है जी। Thank you so much, good night to all of you.